Hi friends, welcome to my YouTube channel Universe Classes. मैं राम सिंह आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। तो कैसे आप सभी, मैं होप करता हूं कि आप शानदार होंगे और आपकी तैयारी अच्छे तरीके से चल रही होगी। बात करेंगे इसमें हम टीजीटी, पीजीटी और एलटी ग्रेड के लिए भूगोल के प्रैक्टिस सेट की, जो कि रोज़ सुबह दस बजे होती है। आज किसी कारण से आज शाम को चार बजे हो रही है। तो चलिए आप इसको ज़रूर से वॉच करें और देखें कि आप कितना सही कर पा रहे हैं। प्रैक्टिस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम डेट की बात तो लेकर के तो आप मान के चलिए कि आपके एग्जाम जो दिसंबर लास्ट में होने की चांसेस हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। तो उससे पहले आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा यादृच्छिक प्रतिदर्श तकनीकी समांगी जनसंख्या समूह हेतु अधिक उपयुक्त है? श्रृंखलाबद्ध, सरल, स्तरीकृत या फिर आनुपातिक। तो ये कौन सी विधि है? यह है सरल विधि। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए अगला अगला प्रश्न लेते हैं। भारत में प्रधान वन उत्पाद है बेत उत्पाद, रेजिन, इमारती लकड़ी या फिर ईंधन की लकड़ी। तो भारत में जो प्रधान वन उत्पाद है क्या है? वो है इमारती लकड़ी। सी ऑप्शन करेक्ट है। और एक बात और आप नोट कर सकते हैं कि वनों का देश की अर्थव्यवस्था में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। इन वनों से हमें वन उत्पाद के रूप में प्रतिवर्ष लगभग लगभग 19.75, यानी कि अगर यदि आप बात करें तो लगभग लगभग 20 मिलियन घन मीटर, 20 मिलियन घन मीटर क्या होता है, इससे हमको औद्योगिक लकड़ी मिलती है। इसके साथ साथ इससे लगभग 15 मिलियन घन मीटर जलाऊ लकड़ी भी मिलती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इतना आपको मिलता है औद्योगिक लकड़ी और ये लगभग लगभग जलाऊ लकड़ी मिलती है 20 मिलियन घन मीटर। तो ये आपको नोट कर सकते हैं और इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से किस देश में नोवामुंडी एवं गुआ लौह अयस्क उत्पाद क्षेत्र स्थित है? यूके, चीन, भारत या फिर फ्रांस में। तो नोवामुंडी एवं गुआ गोवा गुआ लौह अयस्क उत्पाद क्षेत्र ये कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है बेसिकली भारत में। सी ऑप्शन करेक्ट है। और भारत में भी कहाँ पे? यह जो है झारखंड में स्थित है। कहाँ पे है? भारत में भी कहाँ पे? झारखंड में। मैंने इसको जे एच से लिख रहा हूँ, झारखंड में स्थित है। और यह जो है झारखंड राज्य के अन्य लौह जो अयस्क क्षेत्र हैं वो है पंसीरा बुरु तथा बड़ा बुरु। कौन सा है? पंसीरा बुरु है एक, पंसीरा बुरु और एक है बड़ा बुरु। तो ये भी नोट कर सकते हैं, ये भी कहाँ पे? ये भी झारखंड में ही है। तो इन दोनों को आप नोट कर सकते हैं एडिशनल पॉइंट के रूप में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विश्व का सबसे बड़ा पाताली जल बेसिन कहाँ पर है? उत्तरी भारत के मैदान में, संयुक्त राज्य अमेरिका के बृहत मैदान में, उत्तरी सहारा में या फिर ऑस्ट्रेलिया के बृहत मैदान में। तो विश्व का सबसे बड़ा पाताली जल बेसिन यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है ऑस्ट्रेलिया के बृहत मैदान में। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
और यहाँ पे पाताल तोड़कुआं सर्वाधिक विस्तृत क्षेत्र में उपस्थित है। इसका विस्तार क्वींसलैंड, न्यू साउथ वेल्स और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में लगभग छः लाख वर्ग मील क्षेत्र में देखने को मिलता है। तो ये आप नोट कर सकते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? लैटोसाल विषुवत रेखीय क्षेत्र है, लेटेराइट उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है, पॉडजॉल उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है, या फिर डी जलोढ़ मिट्टी शीत कटिबंधीय क्षेत्र है। तो कौन सा युग्म इसमें सुमेलित है? इसमें जो सुमेलित पूछा गया है, सही सुमेलित पूछा गया है, तो इसका जो है लैटोसाल विषुवत रेखीय क्षेत्र में है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। मानव विकास सूचकांक प्रस्तुत किया जाता है विश्व बैंक के द्वारा, संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा, या फिर डी संयुक्त रूप से इन सभी के द्वारा। तो मानव विकास सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स HDI जारी करता कौन है, ये पूछ लिया गया है आपसे। इसका जो जारी करता है वो कौन है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है। बी ऑप्शन करेक्ट है। और इसकी जो शुरुआत हुई थी वह 1990 से हुई थी और यह प्रतिवर्ष जारी किया जाता है। तो आपको बी ऑप्शन करेक्ट करके चलना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में चीनी उद्योग का स्थानीकरण उत्तर से दक्षिण की ओर खिसक रहा है। दिए गए कथन का मुख्य कारण क्या है? सस्ता श्रम, बाजार की उपलब्धता, सस्ती ऊर्जा, या फिर डी गन्ने की अधिक उपज एवं सुक्रोज की मात्रा। तो भारत में चीनी उद्योग का जो स्थानीकरण है वह कहाँ उत्तर से दक्षिण की ओर खिसक रहा है। इसका रीजन क्या है? तो इसका जो रीजन है गन्ने की अधिक उपज एवं सुक्रोज की मात्रा। कुछ गन्ने ऐसे हैं जिनमें सुक्रोज की मात्रा अधिक होती है, इसी वजह से ये ऐसा हो रहा है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए, और यही लगे हाथ आप एक करंट का नोट क्वेश्चन नोट कर सकते हैं कि गन्ना उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? तो गन्ना उत्पादन में जो प्रथम राज्य कौन सा है? यू, यूपी है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं यूपी और किस किस के उत्पादन में प्रथम स्थान पर आता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, एक नंबर यहाँ से कंफर्म करिए, करंट का ये क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस योजना ने उद्योगों के प्रादेशिक प्रकीर्णन के लिए विकास केंद्रों की स्थापना का गुणात्मक प्रस्ताव लाया? तीसरी पंचवर्षीय योजना, आठवीं पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना या फिर पांचवीं पंचवर्षीय योजना। आठवां है, आठवीं पंचवर्षीय योजना ने उद्योगों के प्रादेशिक प्रकीर्णन के लिए विकास केंद्रित केंद्रों की स्थापना का गुणात्मक प्रस्ताव लाया था। कौन सा है? यह है आठवीं पंचवर्षीय योजना। बी ऑप्शन करेक्ट है। जनजातियों एवं उनके आवास के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? फुलानी पश्चिमी अफ्रीका, मसाई या फिर पूर्वी मसाई पूर्वी अफ्रीका, बंटू सहारा या फिर नूबा सूडान। तो इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। इसमें से तीन सुमेलित हैं, एक इसमें सुमेलित नहीं है। तो फुलानी कहाँ पे है? फुलानी जो है उत्तरी नाइजीरिया तथा निकटवर्ती क्षेत्र। फुलानी उत्तरी नाइजीरिया तथा निकटवर्ती यानी कि पश्चिमी अफ्रीका। मसाई, मसाई कहाँ पे है? तो जो मसाई हैं सॉरी, बंटू कहाँ पे है? बंटू है मध्य तथा दक्षिण अफ्रीका। बंटू मध्य तथा दक्षिण अफ्रीका, यानी कि बेसिकली ये वाला क्वेश्चन गलत, सी वाला गलत है। नूबा, बुशमैन, ये कुछ क्वेश्चन मिसमैच दिया हुआ है, तो इसको कट करते हैं और बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अफ्रीका की निम्नलिखित झीलों का दक्षिण से उत्तर की ओर सही क्रम पहचानना है। ये बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टेगानिका, न्यासा, रुडोल्फ तथा विक्टोरिया। रुडोल्फ, न्यासा, टेगानिका तथा विक्टोरिया, या फिर सी है न्यासा, टेगानिका, विक्टोरिया तथा रुडोल्फ, और डी है विक्टोरिया, रुडोल्फ, टेगानिका तथा न्यास्पा। तो कौन सा इसका क्रम सही है? तो इसका जो क्रम सही है वह है सी, न्यासा है, टोगानिका है, विक्टोरिया है, उसके बाद रुडोल्फ है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए, निम्नलिखित में से किसका सही सुमेलित सुमेल नहीं है? पीट, निम्न कोटि का कोयला, कंपेज, उष्णकटिबंधीय घास मैदान, क्रोमियम फर्स्ट खनिज ईंधन है, फेजेंडा कहवा की खेती है। इसमें से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसमें से पीट निम्न कोटि का कोयला है, ये भी करेक्ट है। कंपोज ये क्या है? उष्णकटिबंधीय घास मैदान है, ये भी करेक्ट है। क्रोमियम क्या है? क्रोमियम खनिज ईंधन न होकर के क्या है यह? यह जो है खनिज धातु है, क्रोमियम ईंधन नहीं है, धातु है, इसी वजह से ये गलत है। और फजेंडा कवा की खेती है, ये भी करेक्ट है। तो सी वाला ऑप्शन करेक्ट नहीं है, यही हमारा आंसर है। चलिए, एल नीनो संबंधित है पश्चिमी अवदाब से, पूर्वी अवदाब से, भारतीय मानसून से या फिर मौसम की भविष्यवाणी से। तो एल नीनो किससे संबंधित है? यह संबंधित है भारतीय मानसून से। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सारगैसो सागर स्थित है अटलांटिक महासागर में, हिंद महासागर में, प्रशांत महासागर में या फिर आर्कटिक महासागर में। तो सारगैसो सागर कहाँ स्थित है? यह स्थित है अटलांटिक महासागर में। सी will be right. निम्नलिखित में से कौन सा स्थल रूप भूमिगत जल से संबंधित है? लेपीज, प्लाया, टार्न या फिर नूनाटक। तो कौन सा भूमिगत जल से रिलेटेड है? यह है लेपीज। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए, सतृण गिरिका का संबंध किससे है? हिमानी स्थलाकृति से, तटीय स्थलाकृति से, काष्ठ स्थलाकृति से या फिर डी परिहिमानी स्थलाकृति से। सतृण गिरिका का संबंध किससे है? इसका जो संबंध है यह है काष्ठ स्थलाकृति से। सी will be right. निम्नतम अपरदन जल तल की अवधारणा का प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? डेविस ने, मलाट ने, जॉनसन ने या फिर पावेल ने। तो निम्नतम निम्नतम अपरदन तल की अवधारणा का प्रस्ताव जो प्रस्तुत किया था वह किया था जॉनसन ने। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
डेल्टा केम परिणाम है, डेल्टा माने किसका परिणाम है? हिमनद अपरदन का, वायु निक्षेपण का, नदी निक्षेपण का या फिर हिमनद निक्षेपण का। तो डेल्टा किसका परिणाम है? डेल्टा जो है हिमनद निक्षेपण का परिणाम है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 180 डिग्री देशांतर है वह रेखा जिससे आर पार तिथि बदल जाती है। एक काल्पनिक रेखा जो शून्य अंश देशांतर से गुजरती है। सी एक काल्पनिक क्षैतिज रेखा जहां से ऊंचाई तथा गहराई का मापन किया जाता है। या फिर डी एक काल्पनिक रेखा जो भूमंडल को उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है। तो कौन सी है या क्या है? यह बेसिकली वह रेखा है जिसके आर पार तिथि क्या होती है, बदल जाती है। तो ए ऑप्शन इसका सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सरकार द्वारा राजस्व और कर का भाव कराने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानचित्र तैयार किया गया है? भौगोलिक मानचित्र, दीवार के मानचित्र, कैडस्ट्रल मानचित्र या फिर एटलस मानचित्र। तो सरकार द्वारा राजस्व और कर का भाव कराने के लिए निम्नलिखित में से जो मानचित्र तैयार किया गया है वह मानचित्र है कैडस्ट्रल मानचित्र। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा समान यात्रा समय को जोड़ने वाली रेखाओं को दर्शाता है? समताप रेखा, समकाल रेखा, समुच्च रेखा या फिर सम सममान रेखा। तो कौन सा समान यात्रा समय को जोड़ने वाली रेखाओं को दर्शाता है? वह है बी समकाल रेखा। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। भारत के किस राज्य में वन क्षेत्र यानी कुल प्रतिवेदित क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक है? जम्मू एवं कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड या फिर मेघालय। तो भारत का जो क्या है कुल प्रतिवेदित क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में क्या है वह है नागालैंड। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया सिद्धांत और दूसरी तरफ दिया उसके प्रतिपादक। कोटि आकार नियम यह किसने दिया है? यह दिया है जी के जीफ ने। जी के जीफ ने दिया है कोटि आकार नियम। प्राथमिक नगर का सिद्धांत किसने दिया है? यह दिया है मार्क जेफरसन ने। मार्क जेफरसन ने दिया है। केंद्र स्थल सिद्धांत इसका इस, यह जो दिया है केंद्र स्थल सिद्धांत यह दिया है डब्ल्यू क्रिस्टालर ने। <coughs> सॉरी, नगरीय भूमि उपयोग का सेक्टर किसने दिया है? यह दिया है एच होयर तथा डेवी ने। तो ए का तीन, बी का चार, सी का एक। ए का तीन, बी का चार और सी का एक। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है और ए इसका करेक्ट आंसर है। सॉरी, ए का तीन, ठीक है, बी का चार और सी का एक और डी का दो। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
यह कथन किसका, किस पर लागू होता है? वनस्पति के लिए कोई अवकाश नहीं है, विकास तीव्र, अनवरत और सतत होती है। यह किसका, किस पे लागू होता है? टैगा वन, मानसूनी वन, भूमध्यसागरीय वन क्षेत्र या फिर दृष्टिमय उष्णकटिबंध। किस पे लागू होता है? यह लागू होता है वृष्टिमय उष्णकटिबंध पर। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उड़ीसा में निकेल, उड़ीसा में कौन सी खान है निकेल खनन के लिए प्रसिद्ध है? वेलाडीला, रत्नागिरी, कटक या फिर भुवनेश्वर। तो उड़ीसा में जो खान है वह खनन के लिए प्रसिद्ध है, वो कौन सी खान है? वह है Cuttack. Option number C correct है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत शिखर सुमेलित नहीं है? इधर एक तरफ दिया पर्वत शिखर और एक तरफ दिया ऊंचाई मीटर में। अनाईमुड़ी कितनी ऊंचाई है? वह छब्बीस सौ पंचानवे, ये करेक्ट है। नंगा पर्वत, नंगा पर्वत आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर, यही करेक्ट नहीं है। कितना है? आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर है। और माउंट एवरेस्ट आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और के टू आठ हज़ार छः सौ ग्यारह। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? नंगा पर्वत। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद आएगा। सेशन यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।